कर सकते हो तो वो क्या है, फिजिकल क्वांटिटी कर सकते हो ना। तो मेरे लिए एक किलोमीटर दूध लेके आओ, बोलोगे सर एक किलोमीटर दूध किसका टाइम का है, तो इस क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए किसी और क्वांटिटी का यूज करना पड़ा। तो गाइस हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यूनिट एंड मेजरमेंट, जो है हमारे diploma एंड पॉलिटेक्निक वाले बच्चों के लिए। तो भाई आपके लिए ना ये चैप्टर बहुत ज्यादा मजेदार और बहुत अच्छा है। अगर आपको फिजिक्स को समझना है, केमिस्ट्री को समझना है, तो भाई बहुत सारे जगह ना इसका बहुत ज्यादा काम आता है, क्योंकि विदाउट यूनिट किसी का काम पूरा नहीं हो सकता। अगर मैं आपको बोलूं कि भाई जाओ जाओ मेरे लिए एक किलोमीटर दूध लेके आओ, बोलोगे सर एक किलोमीटर दूध, तो भाई जिसको पता होगा ना मैं सिस्टम गलत बोल रहा हूं तो गलत ही बोल रहा हूं, क्योंकि लीटर दूध होता है, किलोमीटर नहीं होता। तो ये सभी चीजें आपको अभी स्टार्टिंग से बताई जाती है, इसमें बहुत सारी चीजें मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। बट गाइस अगर आप चाहते हो कि प्रदीप सर फिजिक्स को कंटिन्यू रखे, तो भाई इस वीडियो का टारगेट लाइक मैं वन के रखता हूं, वन के लाइक और 500 कमेंट। अगर इतना आप पूरा करते हो तो इसके बाद के आगे के चैप्टर फटाफट आते रहेंगे। तो फटाफट क्या करो, जितना हो उतना ग्रुप में शेयर कर दो, हर जगह पहुंचा दो कि भाई प्रदीप सर उतर चुके हैं हमारे लिए। बट गाइस अगर आप चाहोगे तो चीजें आगे भी, आप सभी को पता है, इतना सारा हमारे पास काम है, फिर भी आपके बोलने पे हम आए हैं, तो आप चीजें मैं आप पे छोड़ता हूं कि आपको क्या करना है। नेक्स्ट लेक्चर चाहिए तो फटाफट टारगेट पूरा करो। तो unit and measurement, diploma and polytechnic. तो भाई सबसे पहले हम बात करेंगे यूनिट मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले हम फिजिक्स की बात कर लेते हैं, फिजिक्स क्या होता है, क्योंकि अभी जस्ट आप टेंथ से डिप्लोमा में गए हो तो आपको फिजिक्स पता रहना चाहिए। तो physics is the branch of science that deal with measurement of physical theories. मतलब कहने का मतलब मैं बोलूं ना यार, फिजिक्स हर जगह ही है। ये लाइट जो ट्रैवल करके मेरे चेहरे पे आ रहा है ये भी फिजिक्स है। जो मैं बोल रहा हूं जोर से, जिससे आपको प-, कभी अगर मैं जोर से बोल रहा हूं तो आपको जोर से सुनाई दे रहा है, अगर मैं धीरे से बोल रहा हूं तो धीरे से सुनाई दे रहा है, और ये इसके बारे में भी जो नॉलेज देता है वो भी फिजिक्स है। अगर मैं रास्ते में बहुत अच्छे से चल पा रहा हूं, ये जो बता रहा है ना वो भी फिजिक्स है, और मैं गिर जा रहा हूं तो क्यों गिर रहा हूं, ये भी जो बता रहा है वो भी फिजिक्स है। तो भाई मैं तो जहां देख रहा हूं वहां ही मुझे फिजिक्स से फिजिक्स दिखाई दे रहा है। तो मैं कमेंट में आप सभी से पूछना चाहूंगा कि आप प्लीज इस समय जहां मेरा वीडियो देख रहे हो वहां मुझे बताओ कि आपको कहां फिजिक्स, फिजिक्स दिखाई दे रहा है। तो आप बात करते हैं यूनिट। यूनिट भाई देखो, यूनिट एक ऐसी क्वांटिटी होती है, एक ऐसा मेजरेबल चीज होता है जो सभी फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए यूज होता है। अब बोलोगे सर फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है? देखो एक कोई भी क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं उसको बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। क्या बोलते हैं? Physical quantity. Any measurable quantity we call, called as physical quantity. जैसे आप लेंथ को मेजर कर सकते हो, कर सकते हो तो वो क्या है? फिजिकल क्वांटिटी कर सकते हो ना, तो क्या है? Physical quantity. Velocity physical quantity, acceleration physical quantity. तो जो भी, जिस भी क्वांटिटी को हम मेजर कर सकते हैं, ऐसे सभी क्वांटिटीज को हम क्या बोलते हैं? Physical quantities.
अब हम बात करेंगे भाई यूनिट की, तो हमने बात कर ली कि इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए हम जो यूज करते हैं उसको बोलते हैं UNITS. अब कितने, ये देखो ये सिस्टम, सिस्टम सबसे पहले बहुत पहले ही आ गया था, बहुत सालों पहले सिस्टम आ गया था। तो system of unit, system of unit की बात करेंगे। There are total 4 types of system of unit. First is CGS, second is MKS, third is FPS and last is SI. Okay, तो ये देखो आपके आंखों के सामने दिख रहा है। First is CGS, second is MKS, third is FPS and last is SI. अब सीजीएस मतलब क्या होता है? Centimetre, gram and second. MKS क्या होता है? Metre, kilogram, second, metre, kilogram, second. और एफपीएस क्या होता है? फुट, पाउंड एंड सेकेंड। और लास्ट में हमारा जो एसआई है वो है हमारा international system of unit. Okay, और अगर इसका मैं फुल फॉर्म बोलूं, एक्चुअल फुल फॉर्म बोलूं तो सिस्टम है इंटरनेशनल है डी UNITS, सिस्टम है इंटरनेशनल है डी UNITS, ये होता है इसका फुल फॉर्म। अब भाई देखो, जब मैं छोटा था ना, जब मैं छोटा था मतलब छोटा था मतलब कि जब मैंने पहली बार UNITS के बारे में सुना तो मुझे उस समय क्या पूछा जाता था पता है? मुझे पूछा जाता था एमकेएस एंड सीजीएस। ओके, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का एमकेएस एंड सीजीएस यूनिट पूछा जाता था, ये वाला एमकेएस और सीजीएस ये यूनिट पूछा जाता था। और जैसे मैं आगे थोड़ा और बढ़ा तो भाई एमकेएस का नामो निशान ही खत्म हो गया। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का आप एसआई और ज्यादातर एसआई और ज्यादातर सीजीएस पूछा जाता है। ओके, ज्यादातर क्या पूछा जाता है? एसआई और सीजीएस। अब बोलोगे सर तो भाई सर ये देखो लेंथ जो होता है वो एमकेएस में भी लेंथ, लेंथ, लेंथ का अगर मैं यूनिट पूछूं, लेंथ का यूनिट पूछूं तो आप क्या बोलोगे? मीटर। अगर मैं एसआई में लेंथ का यूनिट पूछूं तो भी मीटर ही बोलोगे। तो बोलोगे सर जब ये एमकेएस था तो उसको क्यों लाया, उसको लाने के लिए क्या प्रॉब्लम था, क्यों बिना मतलब एक और बढ़ा दिया, हमें पढ़ने के लिए एक और टेंशन बढ़ा दिया? भाई इसलिए लाया गया। देखो एक सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूं कि क्या प्रॉब्लम क्रिएट होता था, इसके पीछे की स्टोरी बताता हूं। इसके पीछे लंबा सा प्रॉब्लम क्रिएट होता, बहुत लंबा सा प्रॉब्लम क्रिएट होता था। क्या होता था कि हर कंट्री के लोग अगर कहीं भी मीटिंग में, किसी कॉन्फ्रेंस में एक साथ इकट्ठा होते थे तो लोग अपने रिसर्च के बारे में जब बताते थे तो हर जगह देखो कंट्री के अंदर भी आप सुनोगे नंबर ऑफ बहुत सारे लोग हर गांव में भी अलग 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 यूनिट यूज करते हैं, अलग अलग यूनिट यूज करते हैं। हो सकता है एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं कि मैंने ऐसा सुना हुआ है कुछ गांव में पसेरी मतलब वन के जी इक्वल टू ट्वेंटी, मतलब एक कहीं कहीं पसे, एक पसेरी, एक पसेरी मतलब ट्वेंटी फाइव के जी होता है, कहीं कहीं एक पसेरी मतलब फाइव के जी होता है। तो भाई अगर हर गांव में अलग अलग है तो दूसरे गांव का बंदा अगर इधर आएगा जिसके यहाँ वन पसेरी इक्वल टू ट्वेंटी फाइव के जी होता है, अगर वो इस गांव में आएगा जहां वन पसेरी इक्वल टू फाइव के जी होता है, तो सिंपल सी बात है ये बंदा कंफ्यूज हो जाएगा। और ऐसा ही होता था, ऐसा ही होता था जब सभी कंट्री के लोग एक जगह इकट्ठा होते थे तो हर कंट्री में ज्यादातर वो लोग अपने बहुत सारे अपने UNITS पे काम करते थे और उसी यूनिट से सब चीजें क्या करते थे, सभी चीजों को डायमेंशन को डिजाइन करते थे।
तो जब आके कॉन्फ्रेंस में आके उसके बारे में बात करना स्टार्ट करते थे तो भाई जिसने जिस कंट्री के लोगों ने उसके बारे में सुना ही नहीं है, तो सिंपल सी बात है वो क्या सामने वाला बोल रहा है, बेचारा पढ़ लिख के भी उसको अनपढ़ जैसा बिहेव करेगा, उसको कुछ समझेगा ही नहीं जो बैठा हुआ है। तो इसीलिए वो जिस क्वांटिटी के बारे में बोल रहा था, इस क्वांटिटी के बारे में बैठे हुए लोगों को नहीं समझ में आ रहा था। तो बाद में एक सॉल्यूशन निकाला गया, उन्होंने बोला कि भाई पूरे वर्ल्ड के अंदर एक स्टैंडर्ड ला दो, पूरे वर्ल्ड के अंदर एक स्टैंडर्ड ला दो कि हर जगह एक जो यूनिट है वो सेम कॉमन पढ़ाया जाए, कि अगर कोई भी कहीं भी इकट्ठा हो, अगर किसी चीज के बारे में बोले तो अगर आप किसी कॉन्फ्रेंस में बोल रहे हो तो वहां ऐसा यूनिट यूज करो जिससे सभी को समझ में आएगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। इसीलिए भाई एमकेएस को हम बोल सकते हैं कि अपडेटेड वर्जन है, जो सॉरी जो एसआई है, एसआई अपडेटेड वर्जन है किसका, एमकेएस का। तो बाद में एसआई ला दिया गया और एसआई हर जगह पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर लेंथ की बात की जाएगी तो वहां मीटर ही होगा, मास की बात की जाएगी तो केजी ही होगा, सुनो मेरी बात, लुमिनस इंटेंसिटी की बात की जाएगी तो कैंडला ही होगा, टेम्परेचर की बात की जाएगी तो कैल्विन ही होगा। तो भाई हर जगह जब जाने लगे लोग तो लोग अब सबके बुक में भी ऐसा यूनिट आने लगा। अब चाइना के बच्चे भी ऐसा यूनिट पढ़ेंगे, फिर रशिया के बच्चे भी ऐसा यूनिट पढ़ेंगे, यूएसए के बच्चे भी पढ़ेंगे, तो सब लोग ऐसा यूनिट पढ़ रहे हैं जिससे लोग इकट्ठा होंगे तो वहां उन्हें कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगा। तो क्लियर हो गया। तो ये जो एफपीएस है, foot pound and second, foot pound and second के बारे में बोलूं तो जनरली गाइस ये हमारे यहाँ इतना यूज नहीं होता, बट बाहर से कोई प्रोडक्ट आता है तो देखोगे उसके अंदर ये जनरली अपने इधर जैसे मास के लिए किलोग्राम यूज होता है, वहां मास के लिए पाउंड यूज होता है। आपने सुना होगा जो एक्सरसाइज डोले सोले बनाता होगा ना, उन बंदों को पता होगा कि ज्यादातर जो चीजें बाहर से आती है, जो प्लेट्स होते हैं वो पाउंड में होते हैं। क्लियर, जो वहां मेजरमेंट किया जाता है मास को, वहां पाउंड में मेजर किया जाता है। तो भाई यहाँ एक चीज फिर से क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये जो सेंटीमीटर होता है किसके लिए होता है, लेंथ के लिए, ग्राम जो होता है मास के लिए, जो ये सेकंड है ये सेकंड किसके लिए होता है, टाइम के लिए। अब same length mass and time, length mass and time, ले अच्छा इसके अंदर तो सब कुछ है भाई, इसके अंदर हम आगे देखेंगे। अब आ, आगे देखो fundamental quantity and derived quantity. Fundamental quantity and derived quantity क्या होती है, सुन लो मेरी बात ध्यान से। सबसे पहले सर ने बताया फिजिकल क्वांटिटी मतलब ऐसी क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं, उन क्वांटिटीज को हम फिजिकल क्वांटिटी बोलते हैं। तो there are total two types of quantity, first is fundamental quantity and second is derived quantity. अब टोटल फंडामेंटल क्वांटिटी कितनी है, टोटल सेवन फंडामेंटल क्वांटिटी है, length, mass, time, temperature, electric current, luminous intensity, amount of substance. और इन सभी का ऐसा यूनिट, लेंथ का मीटर होता है, इसका सिंबल एम होता है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है, थोड़ा और बड़ा कर दें।
अब दिखेगा, दौड़ दौड़ के दिखेगा, क्या बोलते हो, दिखेगा ही। देखो लेंथ का metre symbol M, mass kilogram symbol KG, time second symbol S, temperature kelvin symbol K, electric current ampere symbol A, the luminous intensity candela CD and amount of substance mole MOL. Okay, ये बट सर ये फंडामेंटल क्वांटिटी क्या है सर, इसको समझने के लिए ना आगे की चीजों से और क्लियर होगा, पर फिर भी बता देता हूं। ऐसी फिजिकल क्वांटिटी, ऐसी physical quantity which do not depend on any other physical quantity for their measurement. मतलब एक सिंपल सा बताऊं, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जो खुद को डिफाइन करने के लिए किसी और पे डिपेंड नहीं होती, भाई खुद से अपना अपना खुद का अपना सिस्टम खुद का चलता है। The physical quantity which do not depend on any other physical quantity for their measurement, खुद के मेजरमेंट के लिए किसी और पे डिपेंडेंट नहीं रहते, उनका खुद का है, तो इसको बोलेंगे फिजिकल क्वांटिटी। और ऐसे UNITS को, ऐसे UNITS को हम बोलते हैं फिजिकल, इस ऐसे UNITS को हम बोलते हैं फंडामेंटल UNITS. अब बोलोगे सर समझ में नहीं आया, बताता हूं। देखो अगर मैं आपसे किसी से बोलूं कि बताओ मुझे लेंथ का यूनिट क्या है, फटाक से बोलोगे सर मीटर मीटर मीटर। अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई बताओ मास का क्या है, आप फटाक से बोलोगे सर केजी केजी केजी। अगर मैं आपसे बोलूं टेम्परेचर, फटाक से बोलोगे sir kelvin, electric current ampere, luminous intensity candela, amount of substance mole. तो भाई इनका ये खुद का है, पर अभी भी क्लियर नहीं होगा। जैसे हम डिराइव पे चलेंगे ना तो ये चीजें अपने आप समझ में आ जाएगी, सर ऐसा क्यों बोल रहे थे, समझ में, इसलिए थोड़ा कंट्रोल करो। तो the physical quantity which do not depend on any other physical quantity for their measurement, ऐसी क्वांटिटी को हम बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी, और उसके लिए जो यूज किया जाता है वो UNITS को हम क्या बोलते हैं, फंडामेंटल UNITS. और there are total only seven fundamental quantities, बस सेवन है, सात ही है, याद रखो। LMT length mass time, LMT के बाद टी फिर से आ गया temperature, electric current, luminous intensity, amount of substance, luminous intensity. आगे बढ़ोगे तो बताऊंगा। वैसे लुमिनस का बैटरी सुना होगा, सुना है कि नहीं सुना? और कुछ और कंफ्यूजन हो रहा होगा कि सर ये एक्चुअल ये स्मॉल रहेगा, कहीं कहीं ये क्या स्मॉल दिया है, कहीं कैपिटल दिया है, इसके बारे में आगे आगे आगे। और गाइज अगर आपको ज्यादा और नॉलेज लेना है तो बोल रहा हूं आपका सेम चैप्टर ना जो बच्चे इलेवन स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं उनका भी है, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं, वो भी जाके पढ़ो। सेम टू सेम है, कोई चीजें चेंज नहीं है, बिल्कुल चेंज नहीं है। समझ में आ रहा है? क्योंकि यूनिट एंड मेजरमेंट का हर टॉपिक सेम है, तो ऑलरेडी मैंने पूरा बनाया है, तो उसको भी जाके देख सकते हो, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं। अब डिराइव क्वांटिटी देखो, Derived quantity, the physical quantity which depends on any other physical quantity for their measurement। मतलब भाई खुद को भी, खुद के मेजरमेंट के लिए इनको किसी और पे डिपेंडेंट होता होना पड़ता है, किसी और फिजिकल क्वांटिटी पे डिपेंड होना पड़ता है। इसलिए भाई इनका ना जीवन किसी और के भरोसे चल रहा है, इसलिए ऐसी क्वांटिटी को हम बोलते हैं डिराइव क्वांटिटी। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं भैया जी मुझे बताओ कि वेलोसिटी, वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है, तो आप क्या बोलोगे मुझे? बोलोगे मीटर पर सेकेंड है, मीटर पर सेकेंड। पर ये मीटर किसका था? ये देखो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मीटर तो लेंथ था और लेंथ तो फंडामेंटल क्वांटिटी है ना, तो लेंथ और ये टाइम क्या है, ये जो मीटर पर सेकेंड ये टाइम है ना। तो हमने, हम, मैंने आपसे क्या पूछा था? वेलोसिटी पूछा था, वेलोसिटी का यूनिट पूछा था, पर आपने मुझे क्या बताया? मीटर पर सेकेंड। पर ये मीटर पर सेकेंड किसका है? एक मीटर लेंथ का है और ये किसका? टाइम का है। तो इस क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए किसी और क्वांटिटी का यूज करना पड़ा। अगर वेलोसिटी ये क्वांटिटी को मुझे एक्सप्लेन करना है तो मुझे किसी और क्वांटिटी का हेल्प लेना पड़ा। अगर मैं आपको एक्सेलरेशन पूछूं, बोलोगे मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो भाई मीटर, मीटर किसका? लेंथ का है, और सेकंड किसका? टाइम का है। तो एक्सेलरेशन को डिफाइन करने के लिए भी किसी और फिजिकल क्वांटिटी का यूज करना पड़ा। तो ऐसी क्वांटिटीज को हम क्या बोलते हैं? Derived quantity. The physical quantity which depend on any other physical quantities for their measurement, ऐसी क्वांटिटीज को हम क्या बोलेंगे? Derived quantity. ओके, अब गाइस ये तो मैं कल बताऊंगा, मतलब कल मतलब जब मुझे, मैंने आज स्टार्ट तो कर दिया है, अब सभी चीजें मैं आप पे छोड़ता हूं। अगर आपको चाहिए कि हम कंटिन्यू आपके लेक्चर्स लाएं तो भाई जितना हो सके हर जगह पे, पूरे इंडिया में हर जगह शेयर कर दो कि सर ने भाई अपने लिए लेक्चर लाना स्टार्ट कर दिए। अब सर को सपोर्ट करना अपना काम है, क्योंकि हमारे अंदर एनर्जी आप तभी भर सकते हो जब चीजें हमें दिखेगी, क्योंकि हम तो सामने आपसे मिल नहीं रहे, हमें इसी तरह से चीजें पता चलती है। और गाइस इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां भी सपोर्ट दिखा सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।